दोस्तों, मैं ज़्यादातर हॉलीवुड मूवी के रिव्यूज़ नहीं करता हूँ क्योंकि मुझे उनके नाम ही समझ में नहीं आते। बहुत अलग-अलग तरीके के नाम होते हैं जो कि मेरे ज़बान से बाहर ही नहीं निकलते। लेकिन जो मूवी मुझे अच्छी लगती है और मुझे ऐसा लगता है कि ये मूवी जो वो व्यूवर्स ने देखनी चाहिए, तो मैं उस मूवी का रिव्यू जो वो डेफिनेटली करता हूँ, भले चाहे मैं एक्टर्स के नाम नहीं लेता हूँ। तो ठीक उसी तरह से वीकेंड था तो मैंने सोचा कि चलिए अभी कोई मूवी देख लेते हैं और उसका रिव्यू भी कर लेंगे। तो मैं गया था बॉलीवुड की रुस्लान मूवी देखने के लिए, यानी कि हमारे सल्लू भैया के जीजा की मूवी। तो जैसे ही थिएटर के अंदर पहुंचा तो देखा कि थिएटर जो वो आधे से ज़्यादा खाली था, मतलब ऑलमोस्ट खाली था। लेकिन फिर भी मैंने फिल्म देखी, सोचा कि इसका रिव्यू करूंगा। और जब मैं फिल्म देखने के बाद जब मैं बाहर आया तो मैंने एक पोस्टर देखा जो था Ghostbuster the frozen empire. Film का पोस्टर देखने के बाद मुझे इच्छा हो गई कि भाई ये फिल्म कैसी है, देखनी चाहिए। तो मैंने फटाफट उस फिल्म का ट्रेलर देखा, हिंदी में ट्रेलर देखा और मुझे ट्रेलर जो वो काफ़ी पसंद आया। तो मैंने सोचा कि चलो यार ये मूवी तो देख ही लेते हैं। इसका रीज़न ये है कि ये मूवी जो है वो फैमिलियर मूवी, यानी कि आप इस मूवी को बच्चों के साथ भी देख सकते हो। तो मैंने इस मूवी के बारे में थोड़ा सा रिसर्च किया तो पता चला कि ये घोस्टबस्टर फ्रेंचाइजी की पांचवी फिल्म है। इसकी लास्ट फिल्म जो वो 2021 में आई थी। तो मैंने सोचा कि भाई ये फिल्म का फिफ्थ पार्ट है, तो ये फिल्में जो एक दूसरे से कनेक्टेड होगी, तो हमें पिछली फिल्में भी देखना ज़रूरी होगा। लेकिन ऐसा कुछ नहीं था दोस्तों। फिल्म मैंने देखी, फिल्म स्टार्टिंग से लेकर एंड तक मुझे पूरी तरह से समझ में आई। मुझे कहीं से भी ऐसा नहीं लगा कि मुझे जो वो पिछला पार्ट पता होना ज़रूरी है। मतलब एक एंजॉयमेंट तरीके से या फिर आप अपना टाइम जो है एक अच्छी मूवी के साथ बिताना चाहते हो तो ये मूवी आपके लिए एक बेटर ऑप्शन है। अगर आपको फिल्म के पिछले पार्ट्स के बारे में पता है तो ये आपके लिए प्लस पॉइंट हो सकता है, लेकिन अगर नहीं पता है तो भी इस फिल्म को आप अच्छे से एंजॉय कर सकते हो। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं फिल्म की कहानी के बारे में। फिल्म की कहानी में एक डीमन यानी कि शैतान दिखाया गया है जो पूरी दुनिया को बर्फ में तब्दील करना चाहता है, जो एक ऐसा तूफान लाता है जिस वजह से हर इंसान जो वो एक फ्रोजन यानी कि बर्फ का बन जाता है। अब ऐसे में इनको रोकने के लिए घोस्टबस्टर नाम से एक टीम है। अगर आपने पिछली फिल्में देखी होगी तो आपको पता होगा कि घोस्टबस्टर नाम से एक टीम होती है जो भूत, आत्माएं या फिर ऐसे पैरानॉर्मल एक्टिविटीज को पकड़ने का काम करती है। अब यहाँ पे इनके सामने जो वो सबसे बड़ा टास्क है वो एक ऐसा शैतान जो पूरी दुनिया को फ्रीज करना चाहता है। तो ये कुछ तरीके से फिल्म का थोड़ा सा एक सारांश है। तो इसके लिए हमें पिछले पार्ट की कहानी पता होना इतना कुछ ज़रूरी नहीं है, बस इतना पता होना चाहिए कि घोस्टबस्टर नाम की एक टीम है जो भूतों को, आत्माओं को और पैरानॉर्मल एक्टिविटीज़ को पकड़ने का काम करती है। और यहाँ पे उनका टास्क है एक ऐसे शैतान को पकड़ना जो पूरी दुनिया को फ्रीज करना चाहता है। और अब यहाँ पे उनकी जो वो जंग शुरू हो जाती है और देखने में काफ़ी इंटरेस्टिंग है, यानी कि फिल्म के थिएटर में वो वीएफएक्स और वो सारी चीज़ें जो वो काफ़ी कमाल की लगती है। यानी कि बच्चों के लिए ये फिल्म जो वो काफ़ी अच्छी है। आप बच्चों को जो वो अभी छुट्टियों के टाइम में इस फिल्म के लिए लेकर जा सकते हो। और ऐसी फिल्में जो वो थिएटर्स में देखना ज़्यादा एंजॉयमेंट लगता है इंस्टेड ऑफ टीवी पे देखने से।
और अगर आपको पिछला पार्ट देखकर आप इस फिल्म को देखना चाहते हो तो वो भी आप देख सकते हो। इस फिल्म के पास जो आपको नेटफ्लिक्स पे मिल जाएंगे। तो दोस्तों आप में से कितने लोगों ने इसके पिछले पार्ट्स देखे और पिछले पार्ट्स के कंपेयर में ये कहानी कितनी अच्छी है ये भी आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताना। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना, क्योंकि आपका एक लाइक हमें मोटिवेट करता है। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।